दोस्तों, आज मुझे Panasonic का स्प्लिट एसी का pcb रिपेयर करने के लिए मिला था और ये pcb मुझे दोस्तों बहुत ही परेशान ज़्यादा किया, इसको बनाने में मेरा हालत ख़राब हो गया था, क्योंकि इसमें जब पावर रेगुलेटर आईसी जो था इसका वो मुझे ख़राब मिला था और मैंने उसमें एक पावर रेगुलेटर आईसी अपना लगाया था और लगा करके मैंने जैसे ही उसको आ, मतलब लाइन दिया तो मैंने सोचा कि इसमें और कोई फॉल्ट नहीं है और कंडेंसर का जो प्लस माइनस है उस पर भी बीप नहीं आ रहा था, तो मैंने लाइन दे दिया था डायरेक्ट, जिसके कारण से वो मेरा तुरंत से ख़राब हो गया था। तो मैंने फिर से इसको जब डायग्नोसिस किया तो मुझे इसमें बहुत सारे चीज़ मुझे ख़राब मिले, छोटे छोटे पार्ट्स। तो आज मैं आपको बता देता हूँ कि जब भी आप इसका पावर रेगुलेटर आईसी चेंज कीजिएगा तो आपको क्या-क्या चेंज करना होगा मैं आपको बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, ये पावर रेगुलेटर आईसी इसका M I P two F two, इसके जगह पे आप स्क्रीन पर दिए हुए कोई भी आ, पावर रेगुलेटर आईसी को लगा सकते हैं। सब इस ये दोस्तों देखिए एम ओ वी है, इसको आ, ये मुझे ख़राब मिला था, इसको निकाल करके फेंक दीजिए, इसका कोई काम नहीं है। और ऑटो कपलर है, इसको आपको ज़रूर से चेंज करना है क्योंकि ऑटो कपलर इसमें पावर सप्लाई के अंदर में है। और ब्रिज रेक्टिफायर ये भी मुझे ख़राब मिला था, तो इसको भी मैंने मेरे, मुझे ब्रिज रेक्टिफायर मेरे पास नहीं था, तो मैंने आपको दिखा, दिखा रहा हूँ मैं आपको कि किस तरह से ब्रिज रेक्टिफायर को मैंने यहाँ पे डायोड से बनाया है। तो जैसे आप नॉर्मली डायोड से जो ब्रिज रेक्टिफायर बनाते हैं, आप उसी तरह से इसको ब्रिज रेक्टिफायर को आप बना करके लगा दीजिए। और यहाँ पे ऑटो कपलर है, ऑटो कपलर को आप ज़रूर से चेंज कर दीजिए। और ये एम ओ वी है, इसको आप लगा भी सकते हैं, नहीं भी लगा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये एम ओ वी से ही ज़्यादा करके यह फॉल्ट हो जाता है। क्योंकि अगर ये पावर रेगुलेटर आईसी है, इसको जब भी आप चेंज करिएगा तो आपको इन सभी बातों को ध्यान में रखना है। तो चलिए दोस्तों, अभी मैं आपको इन, इसमें लाइन दे देता हूँ और लाइन दे करके मैं सारा वोल्टेज चेक करा देता हूँ कि इसमें कौन-कौन सा वोल्टेज आ रहा है और कौन-कौन सा वोल्टेज इसमें। तो सबसे पहले मैं इसको लाइन दे दे रहा हूँ। और अभी देखिए, जब भी आप pcb बनाते हैं तो उसमें आप सबसे पहले फैन मोटर जो रहता है, जो इंडोर में लगा रहता है, उसका वोल्टेज को आप ज़रूर से चेक कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए मेरा फैन मोटर का वोल्टेज मैं आपको चेक करके बता रहा हूँ। ये देखिए अभी फिफ्टी एट, फिफ्टी वन करके वोल्टेज आ रहा है, क्योंकि मेरा घर का वोल्टेज का सप्लाई भी कम है, तो जिसके कारण से यहाँ पे अभी कुछ फिफ्टी एट या फिफ्टी वन भी आ रहा है। तो ये सही है क्योंकि कैपेसिटर लगता है तो उसके बाद में वो बढ़ जाता है। और मैं सेकंड वोल्टेज आपको दिखा दे रहा हूँ, वहाँ पर भी देखिए 51 आ रहा है। सेकंड वोल्टेज का मतलब कि लो में कितना है वोल्टेज है और फ़ैन का हाई में कितना है, वो सब आपको चेक करना होगा इसमें। तो लो, मीडियम और हाई सब मैंने चेक कर लिया है, सभी वोल्टेज इसमें बिल्कुल ही सही तरीके से आ रहे हैं। और अब मैं आपको इसका आउटपुट वोल्टेज भी दिखा दे रहा हूँ, जो कि रिले के द्वारा आउट होता है और हमारा जो इन आउटडोर यूनिट में जाता है। तो थोड़ा सा मैं इसको साइज में कर ले रहा हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एल और एन है, ये मेरा इनपुट है, वन और टू है, ये मेरा आउटपुट है। तो आउटपुट आप देख सकते हैं कि एक सौ चौरासी है और इनपुट भी मेरा देख सकते हैं एक सौ चौरासी है। और मैं आपको दिखे पीसीबी का लाइट को दिखा दे रहा हूँ कि मैं ये वोल्टेज लाइट इसमें जला हुआ है, मतलब कि ये पीसीबी ऑन है और ये आ, बिल्कुल ही अच्छा तरीका से ये आउट भी कर रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आपको इस पीसीबी को आ, बहुत ही आसानी से आप बना सकते हैं। बस थोड़ा सा केयरफुली इसको बनाना है और जो भी मैंने आपको बताया बस उसी को फॉलो करना है आपको, तो आसानी से बन जाता है।